Friends, welcome to MKV special tech education. तो my dear friends, आज के इस वीडियो में हम एसएससी से रिलेटेड जो वैकेंसी आई हुई है, एसएससी जीडी के लिए जो वैकेंसी आई हुई है उसके बारे में पूरी डिटेल आपको बताने वाले हैं। अगर आप भी क्लास टेंथ पास किए हुए हैं, यानी आपका ग्रेड जो है कक्षा दसवीं उत्तीर्ण है, तो आप भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। इसके लिए ओनली आपको दसवीं कक्षा पास होना चाहिए। तो पूरी डिटेल आपको यहाँ पर दी जाएगी कि कितना वेतनमान आपको दिया जाएगा, कैसे आप फॉर्म को फिल करेंगे, कैसे आपका सिलेक्शन होगा, पूरी जानकारी यहाँ पर डिटेल वाइज आपको दी जाएगी, पोस्ट वाइज जानकारी दी जाएगी। सो गाइज, अगर आप अभी भी हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। इसके अलावा बेल आइकॉन को प्रेस करके आल के ऑप्शन पर क्लिक कर लीजिए, जिससे कि हमारी सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम से मिलते रहेंगी। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट से ऑफिशियल नोटिफिकेशन हमने डाउनलोड किए हुए हैं और यहाँ पर constable GD and central arm police force, CAPFS, NIA, SSF and rifleman GD, Assam rifles के जो वैकेंसी आई हुई हैं उनसे रिलेटेड जो है जानकारी हम आपको देंगे। Date of submission of online application की बात करें तो आप 17 जुलाई 2021 से 31 अगस्त 2021 तक फॉर्म को फिल कर सकते हैं। मैं एक बार फिर आपको दोहरा देता हूं कि इसमें केवल ओनली टेंथ पास वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, यानी अगर आपने टेंथ पास किया हुआ है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद आपने जितनी भी आगे पढ़ाई किया हो वो भी कर सकते हैं, बट टेंथ जो है मिनिमम क्वालिफिकेशन रखा गया है। तो यहाँ पर लास्ट डेट की बात करेंगे तो लास्ट डेट 31 अगस्त है। इसके अलावा time making online fee payment 2 सितंबर 2021 तक कर सकते हैं। Last date and time for generation of online चालान की बात करेंगे तो 4 सितंबर 2021 तक कर सकते हैं। Last date for payment through challan during working hours of bank 7 सितंबर तक कर सकते हैं। Computer based examination tier first आपको इन्फॉर्म किया जाएगा, आपको जो है हमारे वीडियोस के माध्यम से पता चल जाएगा। तो डियर फ्रेंड्स, यहाँ पर आप एसएससी जीडी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट वैकेंसी के बारे में देख पा रहे हैं, जिसका सीबीई यानी कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन एसएससी के द्वारा कंडक्ट कराया जाएगा, जो कि हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में होगा। इसके अलावा आप में फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट भी लिया जाएगा आपसे। इसके बाद आपके बारे में बात करेंगे, यहाँ पर कितनी वैकेंसी है, कितना आपको वेतनमान दिया जाएगा। तो यहाँ पे स्केल आप देख पा रहे हैं, पे स्केल आपका इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार एक सौ रहने वाला है, यानी आपको सेंट्रल गवर्नमेंट में सेंट्रल गवर्नमेंट लेवल थ्री का सैलरी दिया जाएगा। इसके अलावा वैकेंसीज की बात करेंगे तो जो वैकेंसी है BSF, CISF, CRPF, SSB, ITBP, AR, NIA, SSF और टोटल वैकेंसी पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर है, जो कि एक बहुत बड़ी मात्रा में वैकेंसी निकाली गई है। अगर आप भी सेना में जाना चाहते हैं या बीएसएफ, सीआईएसएफ, सीआरपीएफ में जाना चाहते हैं तो आपके लिए ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। यहाँ पर पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर पोस्ट के लिए आप आवेदन ऑनलाइन आमंत्रित किए गए हैं। अगर आप भारत के नागरिक हैं और आपकी उम्र 18 से 23 वर्ष है तो आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। इसके अलावा आपके कैटेगरी वाइज आपको यहाँ पर रिजर्वेशन दिया जाएगा। Central of government India, government of India के तहत जो रू, रूल्स रेगुलेशन होते हैं एज क्राइटेरिया में, रिलैक्सेशन में, वो आपको दिए जाएंगे। डियर फ्रेंड्स, ये मौका आप बिल्कुल मत चुकाइए, ये बहुत ही बड़ी मात्रा में वैकेंसी है। इसके अलावा इसके लिए क्वालिफिकेशन ओनली टेंथ को मांगा गया है, यानी आपने अगर टेंथ पास किए हुए हैं तो इस फॉर्म को ज़रूर फिल करें। इससे रिलेटेड जानकारी मैं सारी जानकारी आपको यहाँ क्लियर कर दूंगा। अगर हम बात करें सर्टिफिकेट कैटेगरी की, तो एनसीसी अगर आप है, सी सर्टिफिकेट आपके पास है तो पाँच प्रतिशत मैक्सिमम मार्क्स आपको दिया जाएगा। इसके अलावा एनसीसी अगर बी सर्टिफिकेट है तो तीन प्रतिशत of maximum marks of the examination, यानी जितना प्रतिशत, जितने अंक का आपका एग्जाम होगा उसका तीन प्रतिशत अंक आपको एनसीसी बी सर्टिफिकेट में दिया जाएगा। अगर आपके पास ए सर्टिफिकेट है तो आपको दो प्रतिशत अंक दिया जाएगा। तो यहाँ पर एनसीसी सर्टिफिकेट वाले कैंडिडेट्स को प्राथमिकता दी जाएगी। इसके अलावा कैसे आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, तो ये वेबसाइट है H T T P S slash S S C dot N I C dot in, जिस पे आप जाकर फॉर्म को भर सकते हैं। इसके अलावा हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक दे दिया है, वहां पर जाकर आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो देखिए, आपको पूरी जानकारी हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। फॉर्म को फिल करना हो या नोटिफिकेशन डाउनलोड करना हो, सारी जानकारी आप वहां से प्राप्त कर सकते हैं और हम आपको बता ही रहे हैं। यहाँ पर एग्जामिनेशन फ़ी की बात करेंगे तो आपको ओनली हंड्रेड रुपीज़ पे करना है, यानी आपको सौ रुपये केवल फीस के रूप में पे करना होगा। तो ऑनलाइन कब तक आप फॉर्म को भर सकते हैं यह हमने बता दिया। अब हम बात करेंगे एग्जामिनेशन सेंटर की। तो आप जिस किसी स्टेट से भी बिलोंग करते हैं, आपके प्रत्येक स्टेट में अलग-अलग सेंटर कंडक्ट कराए जाएंगे, तो आपको अपने ही स्टेट में एसएससी जीडी का एग्ज़ाम देने को मिलेगा। यानी यह बहुत अच्छी बात है कि आपको ज़्यादा पैसा खर्च नहीं करना पड़ेगा आने जाने के लिए। अगर हम बात करें सेम ऑफ एग्जामिनेशन की कि आपकी एग्जामिनेशन कैसा होगा, तो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के आपके 25 क्वेश्चन आएंगे जो कि 25 अंक के आएंगे। पार्ट बी की बात करेंगे, general knowledge and general awareness 25 question आएंगे, 25 मार्क्स के होंगे। एलिमेंट्री मैथमेटिक्स यानी मैथमेटिक्स से 25 क्वेश्चन 25 अंक के आएंगे और इंग्लिश और हिंदी दोनों से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे जो कि 25 और 25 अंक के होंगे। टोटल 100 क्वेश्चन 90 मिनट में आपको सॉल्व करना है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि आपको जो क्वेश्चंस हैं वो ऑब्जेक्टिव टाइप यानी एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। सिलेबस के बारे में बात करेंगे तो देखिए यहाँ पर आप सिलेबस देख पा रहे हैं। अगर आपको सिलेबस और चाहिए डिटेल में तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके सिलेबस और की वीडियोस के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं, हम आपको ज़रूर प्रदान करेंगे। इसके अलावा मेल कैंडिडेट्स की बात करेंगे, हाइट 170 सेंटीमीटर होना चाहिए, फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए। तो आप यहाँ पर फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अलग-अलग यहाँ पर हाइट अलग-अलग कैटेगरी के आधार पे चेस्ट की जो है अलग अलग क्राइटेरिया रखा गया है। मेडिकल एग्जामिनेशन भी आपका यहाँ पर कंडक्ट कराया जाएगा। इसके अलावा सर्टिफिकेट के फॉर्मेट सारे वेबसाइट पर उपलब्ध हैं, वहाँ पर जाकर आप सर्टिफिकेट को देख सकते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, ये बहुत ही इन्फॉर्मेटिव जानकारी है जो कि आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप टेंथ क्लास टेंथ पास किए हुए हैं तो यहाँ पर आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं, क्योंकि टेंथ पास वाले कैंडिडेट्स की यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है जो कि भारत सरकार के अलग अलग क्षेत्रों में यहाँ पर आपको कार्य करना होगा। और आपको यहाँ पर सैलरी भी बहुत अच्छी दी जा रही है, यानी इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार एक सौ बेसिक पे स्केल आपका रहने वाला है। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की सारी सुविधाएँ, सारी फैसिलिटीज़ आपको यहाँ दी जाएंगी। इसके अलावा आपको यहाँ पर सारी जानकारी मैंने बता दिया है। अगर आपको इस वैकेंसी से रिलेटेड किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, इसका जवाब मैं आपको ज़रूर दूंगा। तो डियर फ्रेंड्स, इस जानकारी में अगर आपको जो आपके लिए यह जानकारी हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक कर लेना, और अगर आपके लिए जानकारी अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि इसी प्रकार की जानकारी मैं आपके लिए लगातार लेकर आते रहता हूँ। Thanks for watching.